Hello students, competition public school के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग राइटिंग नेम्स इन इंग्लिश अर्थात नामों को अंग्रेजी में लिखना सीखने वाले हैं। सो दोस्तों, आप लोग इस वीडियो में बने रहिए। दोस्तों, नामों को अंग्रेजी में लिखना शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताना चाहता हूं जो कि नामों को लिखने में आपकी काफी मदद करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले हम लोग सीखते हैं हिंदी के व्यंजनों का अंग्रेजी अनुवाद। आपके सामने दिया गया है के से क, के एच से ख, जी से ग, जी एच से घ, एन जी से अंग। इसी प्रकार आगे सभी दिए गए हैं। वीडियो को पॉज करके इन सभी को लिख लीजिएगा और इन पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, यही है मदद करेंगे। दोस्तों, इसे होमवर्क के रूप में भी आप लोग टेन टाइम्स लिख लीजिएगा। और नीचे है हिंदी के स्वरों का अंग्रेजी अनुवाद, ए से अ, डबल ए से आ, ऐसे करके अ तक है। इसे भी आप लोग वीडियो को पॉज करके नोट डाउन कर लीजिएगा और होमवर्क के रूप में टेन टाइम्स लिख लीजिएगा। और चलिए अब सीखते हैं अपने नामों को अंग्रेजी में करना इन्हीं सबों की मदद से। दोस्तों, अब हम लोग नामों को अंग्रेजी में करना सीखते हैं। राइटिंग नेम्स इन इंग्लिश अर्थात अंग्रेजी में नामों को लिखना है। तो सबसे पहला नाम हम लिए हैं राम का। दोस्तों, कोई भी जो शब्द होता है वह अक्षर और मात्रा से मिलकर बना होता है। जो पहला नाम है राम, यह र फिर मिलकर बना है अ, एक आकार है अ से, और फिर मिलकर बना है म से। अर्थात हम लोग राम को इस प्रकार लिख सकते हैं। दोस्तों, जो शब्द अक्षर और मात्रा से मिलकर बने होते हैं उनमें सबसे पहले हम लोग अक्षर का अंग्रेजी लिखते हैं, उसके बाद मात्रा के लिखते हैं। तो सबसे पहले राम में पहला अक्षर क्या आया है? र आया है। तो र के लिए हम लोग क्या लिख देंगे? आर। अभी आप लोग सीखे हैं, इसके पीछे हमें बताए हैं जो कि आपको मदद करेंगे। अगर आर से र याद कर लेते हैं तो इसको लिखना तो आसान हो जाएगा। तो र के लिए हम लोग लिख दिए आर। फिर है आकार है, आकार के लिए क्या होता है? ए होता है। तो आकार के लिए हम लोग लिख देंगे ए, फिर प्लस दे दिए। और म का अंग्रेजी अभी सीखे हैं, एम से म होता है, तो अभी हम लोग लिख देंगे एम से म। तो दोस्तों, इस प्रकार हमें क्या मिल गया? राम को हम लोग अंग्रेजी में आर ए एम लिख सकते हैं। राम को हम लोग अंग्रेजी में आर ए एम लिखेंगे। अब दोस्तों आगे चलते हैं शाह की तरफ। तो दोस्तों, शाह भी अक्षर और मात्रा दोनों से मिलकर बना है। तो इसमें पहला अक्षर है स। कौन सा स है? दंत स है। तो दंत स को अंग्रेजी में कैसे लिखते हैं? एस से लिखते हैं। और फिर इसमें आकार की मात्रा है, तो याद रखिएगा कि इस प्रकार का अगर मात्रा आ जाए आकार का, उसके लिए हम लोग ए देते हैं। तो क्या देंगे? ए। और फिर अब आया है ह, तो ह को अंग्रेजी में कैसे लिखते हैं? एच से, तो लिख देंगे एच। इस प्रकार शाह का अंग्रेजी क्या हो गया? S A H. अब दोस्तों आगे चलते हैं, अगला हमारा नाम है माला। तो दोस्तों माला को करते हैं तो माला भी अक्षर और मात्रा दोनों से मिलकर बना है। तो सबसे पहले अक्षर है इसमें म, तो म को पहले लिखेंगे, तो म का पहले अंग्रेजी लिखेंगे। म को अंग्रेजी में कैसे लिखते हैं? एम से, एम से म हो गया। और फिर इसमें आकार की मात्रा है तो आकार के लिए क्या देते हैं? ए देते हैं। एम ए से हो गया माँ, इतना काम हो गया। उसके बाद ल है, तो ल को अंग्रेजी में कैसे लिखते हैं? एल से। और फिर इसमें आकार की मात्रा है तो इसके लिए दे देंगे ए। तो हम लोग माला को कैसे लिखेंगे? M A L A. उसके बाद देखते हैं एक वर्ड है, एक शब्द है दास, ये भी अक्षर और मात्रा दोनों से मिलकर बना है। तो दास में पहला अक्षर क्या है? द है। तो द को हम लोग अंग्रेजी में कैसे लिखते हैं? डी से द लिखते हैं। फिर आकार के लिए क्या देंगे? ए देंगे, तो डी ए। और फिर स है, कौन सा स है? दंत स है। तो दंत स को हम लोग अंग्रेजी में कैसे लिखते हैं? एस से। तो दास का अंग्रेजी क्या हो गया? D A S. उसी प्रकार एक आखिरी है शाह। दोस्तों शाह को हम लोग लिखते हैं तो शाह में जो पहला अक्षर है वह है स, और कौन सा स है? तालाब स है। तो तालाब स को अंग्रेजी में कैसे लिखते हैं? एस एच। स का हो गया। उसके बाद आकार की मात्रा है, तो आकार के लिए क्या देते हैं? ए देते हैं। और ह है तो ह के लिए क्या देते हैं? एच देते हैं। मतलब कि जो है उसको सीरियल से उसका अंग्रेजी लिखते जाइए। अक्षर है तो अक्षर का और मात्रा है तो मात्रा का, आपका काम आसान होता चला जाएगा। दोस्तों हमें उम्मीद है कि आप लोग इस प्रकार के नामों को अंग्रेजी में लिखना सीख चुके हैं। अगर सीख चुके हैं तो आपके लिए होमवर्क के रूप में सामने दिखाई दे रहा है, निम्नलिखित शब्दों को अंग्रेजी में लिखें। दोस्तों इन सभी शब्दों को आपको अंग्रेजी में लिखना है। वीडियो को पॉज करके इसे नोट डाउन कर लीजिए और होमवर्क के रूप में सबको अंग्रेजी में कर लीजिए। जैसे काम है, खाम है, चाम है, टाम है, इसी प्रकार आशा, राधा, राना, यहाँ तक है, सबको आपको अंग्रेजी में कर लेना है। और इसके अगले वीडियो में हम इससे कुछ आगे के शब्द को अंग्रेजी में करना सीखेंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, thank you.